Bigg Boss season 18 के घर के अंदर जाने से पहले ही Nia Sharma दो कदम बड़े उठाने वाली हैं और इन दोनों कदम में आप क्या चाहते हैं कि क्या Nia Sharma को पहला वाला कदम उठाना चाहिए या फिर Nia Sharma को कोई दूसरा कदम उठाना चाहिए। जी हाँ, छह तारीख से bigg boss season 18 जो है वो पूरी तरह से शुरू होने वाला है, ग्रैंड प्रीमियर होने वाला है और Nia Sharma कंफर्म कंटेस्टेंट भी बन चुकी है। ऐसे में पूरी की पूरी बात आपको बताने वाला हूं कि घर के अंदर जाने से पहले कौन से दो बड़े कदम Nia Sharma ने उठाए हैं फाइनलिस्ट बनने के लिए, सभी के सभी कैमरे का फोकस अपनी तरफ खींचने के लिए। चलिए आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें। आपको बता दें कि bigg Boss season 18 के घर के अंदर जाने से पहले एक बात क्लियर हो चुकी है जो Nia Sharma ने कही थी। Nia Sharma ने कहा था कि बिग बॉस के घर के अंदर अगर आपको लॉन्ग टर्म तक टिकना है तो आपको एक लव एंगल बनाना होगा। यहाँ पर Nia Sharma ने दो बातें कही थी, या तो आप एक लव ट्रायंगल बना लो या तो एक ऐसा आप लव स्टोरी घर के अंदर क्रिएट करो कि सभी के सभी कैमरे जो हैं तुम्हारी तरफ फोकस करें। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि आप बिग बॉस के घर के अंदर लॉन्ग टर्म तक टिक सकते हो। जी हाँ, ऐसे में आपको बता दें कि घर के अंदर जाने के बाद ये क्लियर हो चुका है, तो या तो हम सबको Nia Sharma का एक लव ट्रायंगल देखने को मिलने वाला है या Nia Sharma की एक सिंगल लव स्टोरी हम सबको बिग बॉस के घर के अंदर देखने को मिलेगी, जिसको ध्यान में रखकर Nia Sharma पहुंचेगी bigg Boss season 18 के टॉप 5 तक। ये पूरी बात क्लियर हो चुकी है क्योंकि Nia Sharma जब as a guest Bigg Boss के घर के अंदर एक हफ्ते के लिए आई थी, उस वक्त Nia Sharma ने ये तरकीब बताई थी कि घर के अंदर सभी कैमरे तुम्हारी तरफ अगर फोकस हो जाएं तो तुम्हें बिग बॉस के घर के बाहर कोई भी नहीं कर सकता है। तो ये बात Nia Sharma ने पूरी तरह से क्लियर कर दी थी और ये दो बातें बताई थी, दो स्टेप बताए थे, लव ट्रायंगल, दूसरा स्टेप एक love story, single love story create कर लो। तो आप क्या चाहते हैं, क्या Nia Sharma को बिग बॉस के घर के अंदर एक लव ट्रायंगल बनाना चाहिए या फिर Nia Sharma को एक सिंगल लव स्टोरी क्रिएट करनी चाहिए बिग बॉस के घर के अंदर? आप क्या देखना चाहते हैं, क्योंकि इन दोनों में से कोई एक चीज़ तो हंड्रेड परसेंट होने वाली है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर बता दें कि शिल्पा शिंदे को लेकर भी एक बहुत बड़ी खबर bigg Boss season 18 से जुड़ी हुई सामने आई है, जो कि खतरों के खिलाड़ी में हुई है। उन्हें कुछ ऐसी बात कही गई है जिससे पूरा का पूरा लिंक हो चुका है कि कोई ना कोई रिश्ता शिल्पा शिंदे का bigg Boss season 18 के साथ होने वाला है। तो आप क्या वो बात हम आपको अपनी अगली वीडियो में बताएंगे, लेकिन Nia Sharma के जो दो स्टेप हैं उनमें से आप क्या चाहते हैं, लव ट्रायंगल देखना चाहते हैं Nia Sharma का या फिर आप एक single love story Nia Sharma की बिग बॉस के घर के अंदर देखना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख दें और ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।